सुधांशु जी, ये सब बयान है या सचमुच आप संस्कृत को लिंक लैंग्वेज बनाने जा रहे हैं हिंदी की जगह?
एक बहुत भारी कॉलोनियल माइंडसेट की लीगेसी है जो मार्क्स और मैकाले के प्रभाव में है, जो कि भारतीय जो मेधा है उसके जो श्रेष्ठ चीजें हैं उनको डिक्लाइन करने में लगी है।
हम्म। नहीं, ये ये आप कह रहे हैं कि जिन लोगों ने आपको वोट दिया है वो मार्क्स और मैकॉले के प्रभाव में थे, मैं उनके बच्चों की बात कर रहा हूं।
जी, सभा तक में इस बात का विचार हुआ था।
जनता वो मिडिल क्लास को आप संस्कृत कैसे सिखाएंगे, मैं ये जानना चाहता हूं। उसको सिखाइए ना संस्कृत, अच्छा है, थोड़ा संस्कृत सीखे वो भी। मैं ये जानना चाहता हूं कि कैसे ग्लोबल बनाएंगे आप उसको। ग्लोबल सिटीजन के दौर में जब वो फ्रेंच सिखा रहे हैं अपने बच्चों को, लोग जर्मन सिखा रहे हैं, मंदारिन सिखा रहे हैं, आप उसमें संस्कृत, हम नहीं कह रहे कि आप गलत कर रहे हैं, पर मुझे ये बताइए कि आप कैसे उस चीज को हासिल करेंगे। सिर्फ कहने भर से नहीं होगा ना। संस्कृत में शपथ लेके लोग चले गए, क्या किया छह महीने में संस्कृत?
हाँ रवि जी, ऐसा है कि आज का जमाना नेक्स्ट स्टेज है वॉइस कमांड टेक्नोलॉजी, जिसकी की शुरुआत अब हो चुकी है।
हाँ,
तो वॉइस कमांड में वो भाषाएं जिनकी की वर्तनी और स्वर अधिक वैज्ञानिक हैं, उनका प्रभाव आने वाले दशकों में स्वतः बढ़ता नजर आएगा।
ये हम भी स्कूल में सुनते थे कि संस्कृत कंप्यूटर में एक दक्ष भाषा है, कंप्यूटर की शैली में, और उसमें मैं इनकार नहीं करता, वो होगी और अच्छी भाषा है, ठीक है, लेकिन बजाय बिना संस्कृत के ही बहुत सारे कंप्यूटर में काम हुए हैं, ऐसी बात नहीं है।
और नहीं, वो जो आप बात बता रहे हैं वो उन्नीस सौ,
और स्टीव वॉक को हाँ,
रवि जी जो आप बात बता रहे हैं वो 1985 में नासा के एक साइंटिस्ट थे मिस्टर रिक रिक्स, उन्होंने यह बात प्रमाणित की थी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और कंप्यूटर के लिए संस्कृत सबसे बेहतर लैंग्वेज है।
ये वाला, ये सब <laughs> सुधांशु जी छोड़ दीजिए, ये सब, ये ये सब ये वाला उदाहरण छोड़ दीजिए, ठीक है, नासा के हमारा इसरो वाला ज्यादा ठीक है।
सबसे पहले मेरी तरफ से आप सबको नमस्कार। दोस्तों, इससे पहले कि वीडियो शुरू करें, एक दो बातें बताना चाहूंगा आपको। आप सब Ravish Kumar जी को जानते हैं और उसकी वजह यह है कि Ravish Kumar जी हमारे देश के सच्चे और निष्पक्ष बात करने वाले पत्रकार हैं। अब बात करते हैं एनडीटीवी की। एनडीटीवी की full form New Delhi Television Limited है और इसकी स्थापना 1984 में प्रणय रॉय और उनकी पत्नी राधिका रॉय ने की थी और एनडीटीवी के ही पत्रकार थे Ravish Kumar जी और इसी वजह से हम एनडीटीवी को देखा भी करते थे। और आप सबको पता है, एक शख्स ऐसा है जिसको हमारे पूजनीय प्रधानमंत्री मोदी जी यहां से यहां तक ले गए हैं। नाम तो दिमाग में आ ही गया होगा, बता देता हूं, अडानी जी। और उसी की बदौलत अडानी ने 2022 में एनडीटीवी को खरीद लिया है। दोस्तों, पहले जब भी कोई न्यूज आती थी, मैं सभी चैनलों को छोड़ के एनडीटीवी को देखा करता था। उसका कारण ये था, मुझे पता था कि किसी न्यूज चैनल के ऊपर सच्ची न्यूज आए ना आए, मगर एनडीटीवी जरूर सही न्यूज ही दे रहा होगा। मगर जैसे ही मैंने आपको बताया कि अडानी ने 2022 में इसको खरीद लिया है, तो उसके बाद पता ही है अडानी की मित्रता मोदी जी से है और मोदी जी की वाह वाह सभी चैनल करने लगे हुए हैं। तो ऑफ कोर्स इस चैनल के ऊपर भी अब मोदी जी की वाह वाह चलेगी और ये Ravish Kumar जी को मंजूर नहीं था। Ravish Kumar जी ने आज तक झूठी पत्रकारिता नहीं की थी और उनका ज़मीर भी ये करने की इजाजत नहीं देता था। इसी कारण उन्होंने एनडीटीवी को इस्तीफा दिया और यूट्यूब के ऊपर अपना खुद का चैनल बनाया, जिसके ऊपर आज एक करोड़ से भी ऊपर सब्सक्राइबर हैं। तो आइए बाकी की वीडियो देखते हैं।
सुधांशु जी, आ, ये सब बयान है या सचमुच आप संस्कृत को लिंक लैंग्वेज बनाने जा रहे हैं हिंदी की जगह?
अगर हम देखें तो भारत में मातृभाषा सिर्फ एक है संस्कृत, बाकी सब भ्रातृभाषाएं हैं, यानी संस्कृत से निकली हैं और वो सब जैसे भाई होते हैं, एक ही मां के भिन्न भिन्न भाई या बहन होते हैं।
हाँ हाँ, मैं तो वो नहीं जानता, मेरी मातृभाषा भोजपुरी है, ये बड़ा स्पष्ट है। हाँ, मैं ये जानना चाहता हूं कि क्या उमा भारती की बात में सचमुच इतना दम है कि अंग्रेजी की जगह आप संस्कृत को लिंक लैंग्वेज बना सकते हैं? ये संभावना आज है क्या?
Good question.
संस्कृत में तो खूबी है, आप कैसे बनाएंगे बताइए?
देखिए ये तो
आपने कहां बना दिया है? मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, यूपी, सब जगह आप शासन में रहे, कहां आपने लिंक लैंग्वेज बना दिया संस्कृत का?
देखिए रवि जी, एक तो अगर आप हम लोग ये मान ही लेते कि संस्कृत के अंदर बहुत खूबियां हैं तो आज हमारी ये डिबेट का विषय ही नहीं होता।
हम्म हम्म
एक बहुत भारी कॉलोनियल माइंडसेट की लीगेसी है जो मार्क्स और मैकाले के प्रभाव में है, जो कि भारतीय जो मेधा है उसके जो श्रेष्ठ चीजें हैं उनको डिक्लाइन करने में लगी रही।
हम्म नहीं, ये ये आप कह रहे हैं कि जिन लोगों ने आपको वोट दिया है वो मार्क्स और मैकॉले के प्रभाव में थे, मैं उनके बच्चों की बात कर रहा हूं।
जी मैं उनकी बात नहीं कर रहा, मैं भारत के पॉलिटिकल और इंटेलेक्चुअल एस्टेब्लिशमेंट की बात कर रहा हूं।
<laughs> मार्क्स मैकॉले वाले तो फिर भी नहीं पढ़ाएंगे संस्कृत। हाँ
मैं भारत के पॉलिटिकल और एस्टेब्लिशमेंट इंस्टीट्यूशन में जो डोमिनेंट लेफ्टिस्ट एलिमेंट था मैं उसकी बात कर रहा हूं, उस कारण से तो इसीलिए आज डिबेट हो रही है, अन्यथा सब मान लेते तो कोई विवाद का विषय नहीं, तो संविधान सभा तक में इस बात का विचार हुआ था।
वो आप बात सही है, चलिए ठीक है, हाँ राइट, ठीक है। हम्म नहीं नहीं, जनता वो मिडिल क्लास को आप संस्कृत कैसे सिखाएंगे, मैं ये जानना चाहता हूं। उसको सिखाइए ना संस्कृत, अच्छा है, थोड़ा संस्कृत सीखे वो भी।
सही कहा।
मैं ये जानना चाहता हूं कि कैसे ग्लोबल बनाएंगे आप उसको। ग्लोबल सिटीजन के दौर में जब वो फ्रेंच सिखा रहे हैं अपने बच्चों को, लोग जर्मन सिखा रहे हैं, मंदारिन सिखा रहे हैं, आप उसमें संस्कृत, हम नहीं कह रहे कि आप गलत कर रहे हैं, पर मुझे ये बताइए कि आप कैसे उस चीज को हासिल करेंगे। सिर्फ कहने भर से नहीं होगा ना। संस्कृत में शपथ लेके लोग चले गए, क्या किया छह महीने में संस्कृत के लिए?
हाँ रवि जी, ऐसा है कि आज का जमाना टेक, टेक्नोलॉजी का जमाना हो गया है।
लिए हाँ
टेक्नोलॉजी जिस दिशा में जाएगी सबको आखिर में घूम फिरकर टेक्नोलॉजी के हिसाब से चलना पड़ेगा।
हाँ हाँ
आज टेक्नोलॉजी डिजिटल टेक्नोलॉजी के लेवल पे है, जिसमें वो भाषा जैसे अंग्रेजी जिसमें कि मात्रा पाई है ही नहीं, और इसलिए वो डिजिटल टेक्नोलॉजी के लिए बहुत मुफीद है।
हम्म हम्म
नेक्स्ट स्टेज ऑफ टेक्नोलॉजी क्या होगी? जिंदगी भर डिजिटल टेक्नोलॉजी नहीं रहेगी। नेक्स्ट स्टेज है वॉइस कमांड टेक्नोलॉजी, जिसकी की शुरुआत अब हो चुकी है।
हाँ,
तो वॉइस कमांड में वो भाषाएं जिनकी की शुरुआत अब हो चुकी है, तो वॉइस कमांड में वो भाषाएं जिनकी की वर्तनी और स्वर अधिक वैज्ञानिक हैं, उनका प्रभाव आने वाले दशकों में स्वतः बढ़ता नजर आएगा।
ये हम भी स्कूल में सुनते थे।
और
चुप!
कि संस्कृत कंप्यूटर में एक दक्ष भाषा है कंप्यूटर की शैली में, और उसमें मैं इनकार नहीं करता, वो होगी और अच्छी भाषा है, ठीक है। लेकिन बजाय बिना संस्कृत के ही बहुत सारे कंप्यूटर में काम हुए हैं, ऐसी बात नहीं है।
नहीं, वो जो आप बात बता रहे हैं वो 1900
और स्टीव वॉक को हाँ
रवि जी जो आप बात बता रहे हैं वो 1985 में नासा के एक साइंटिस्ट थे मिस्टर रिक रिग्स, उन्होंने यह बात प्रमाणित की थी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और कंप्यूटर के लिए संस्कृत सबसे बेहतर लैंग्वेज है।
ये वाला, ये सब <laughs> सुधांशु जी छोड़ दीजिए, ये सब, ये ये सब ये वाला उदाहरण छोड़ दीजिए, ठीक है। नासा के हमारा इसरो वाला ज्यादा ठीक है वो नासा से। मुझे आप इस सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं। एक भी आप लोग जब भी सरकार में आते हैं, पिछले बार भी 98 में आप जरूर दो चार संस्थाएं बना देते हैं संस्कृत के लिए, लेकिन अंततः वो सब कागजी बनकर रह जाती हैं। मुझे ये विश्वास दिलाइए कि महज नारेबाजी के अलावा आप क्या करने वाले हैं।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
आ, नहीं, आपको अगर
मैं कहूंगा आप गलत कर रहे हैं तो आप सौ भारतीय परंपरा के तर्क देंगे। मुझे ये बताइए कि संपूर्णानंद विश्वविद्यालय में 50 से भी परसेंट से भी कम टीचर है वहां पे, ज्यादातर सेकेंडरी स्कूल में संस्कृत की हालत खराब है, आपके मध्य प्रदेश की हालत खराब है, आपके छत्तीसगढ़ की हालत खराब है, सब जगह की वैसी ही हालत है, कोई किसी में अंतर नहीं है। कहां ठीक कर पाए आप संस्कृत को लेकर?
देखिए, जो संस्कृत के प्रभाव का विषय था वो राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य का विषय था। हमारी सरकारों ने अपनी सीमा में रहते हुए कई महत्वपूर्ण कार्य किए। उदाहरण के लिए उत्तर प्रदेश में हिंदी में तृतीय पेपर अनिवार्य संस्कृत का हमारी सरकार के जमाने में उन्नीस सौ इक्यानवे में लागू किया गया।
यही सब बात, यही सब आपके पास है ना कि पेपर अनिवार्य कर दिया, बोर्ड बना दिया, हासिल क्या किया आपने?
इससे कहीं ना कहीं पर उस सीखने के लिए आवश्यकता और अभिरुचि दोनों की हमने हमने व्यवस्था की।
नहीं सुधांशु जी, आ, हो सकता है मैं ज्यादा टोक रहा हूं, लेकिन मुझे इस सवाल का जवाब चाहिए आपसे कि आप इस भाषा को कैसे आज की तारीख में लिंक लैंग्वेज बना देंगे, क्या करेंगे, कैसे बना देंगे? मुझे समझ में नहीं आती है कि हाँ।
नहीं नहीं, देखिए, लिंक लैंग्वेज बनाने वाला जो उमा भारती जी का बयान है वो उन्होंने एक स्पेसिफिक संदर्भ में अपना एक विचार कहा है। अगर उस दृष्टि से देखें तो संविधान सभा में संस्कृत को राष्ट्रीय भाषा बनाने का विचार भी हुआ था, ये लिखित कार्रवाई का पार्ट है और प्रस्ताव करने वालों में डॉक्टर अंबेडकर जैसे लोग भी थे।
हाँ। हाँ। हाँ मिडिल क्लास ये कर सकता है कि वो संस्कृत का ट्यूशन रखना शुरू कर दे, ठीक है ना?
अच्छा, देखिए, एक बात
वो मैकॉले वाले को छोड़िए, जो वोटर है आपके उसके परिवार के बच्चों को बताइए, क्या आप उन परिवारों के बीच जाके कह सकते हैं कि आपके बच्चों के भविष्य को सुरक्षित रखने के लिए हम फ्रेंच, जर्मन या अंग्रेजी को हटाकर संस्कृत ला रहे हैं?
देखिए, देखिए,
उधर बात कीजिए, मैकॉले वाला छोड़िए, वो गॉन केस है वो। हाँ हाँ, वो आप
नहीं नहीं, वो तो गॉन केस है। मैं कह रहा हूं फ्यूचर देखिए, जहां टेक्नोलॉजी आपको ले जाने वाली है।
वही तो,
कोई भी लैंग्वेज होती है उसको देखने के तीन, उसको तीन डायमेंशंस होते हैं जिसपे उसको कसौटी पे कसना चाहिए।
हाँ आप देखिए घुमा दे रहे हैं बॉल को, स्पिनर हैं आप बड़े अच्छे।
प्रवक्ता, सुनिए, प्रभावकता होती है, वैज्ञानिकता होती है और संस्कार होते हैं।
हाँ हम्म
हर लैंग्वेज तीन चीजों से बेस पे चलती है। जो लैंग्वेज परफेक्ट होगी अल्टीमेटली पूरे संसार को उसकी तरफ जाना पड़ेगा।
चलिए ठीक है। संस्कृत संस्कृत की तरफ।
और अब ये जमाना ये जमाना चला गया जब लोगों ने सत्ता के दम पर चीजों को स्थापित किया था। अब वैज्ञानिकता और प्रामाणिकता के दम पर चीजें आएंगी इक्कीसवीं सदी में।
आप तो वही कर रहे हैं, आप तो वही कर रहे हैं। जब भी आप लोग सत्ता में आते हैं तभी संस्कृत संस्कृत करते हैं।
मजा आया।
अरे मान्यवर, प्रश्न तो यह पूछना चाहिए कि संस्कृत जब थी 2006 में हटाई क्यों गई, ये जर्मन क्यों लाई गई?
हाँ।
क्या कहीं इस कारण से तो नहीं?
हम्म।
मैं ये बात देखिए बिल्कुल आरोप में नहीं कह रहा हूं, आखिर जर्मनी क्यों लाई गई?
हाँ, क्या इस कारण से तो नहीं? हम्म।
अरे ये बताइए, इटली में सेकंड लैंग्वेज क्या है?
हम्म।
इटली में Italian is the first language and which is the second language.
आप जानते हैं कि Sanskrit के योगदान में जर्मनी का बड़ा योगदान है, संस्कृत के विकास में, उसके अध्ययन में।
हाँ, और मैं ये कह रहा हूं कि संस्कृत के विकास में जर्मन विद्वानों मैक्स मूलर से लेके आर्थर शोपेनहावर जैसे जैसे
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ही एक कोट किया था कि जर्मनी में संस्कृत में रेडियो पर खबरें पढ़ी जाती हैं, वो कहीं भाषण में बोल रहे थे।
जी ऐसा है, मैक्स मूलर से लेके आर्थर शोपेनहावर जैसे विद्वानों ने बहुत भारी योगदान दिया है।
अब मत काटिएगा, मोदी जी का नाम ले लिया मैंने। हाँ,
और जर्मनी के बड़े बड़े वैज्ञानिकों, जिसमें हाइजेनबर्ग से लेके अल्बर्ट आइंस्टीन तक शामिल हैं, जिन्होंने कि संस्कृत ग्रंथों में से अपने बहुत सारी चीजों के बारे में बहुत अच्छी और सकारात्मक टिप्पणियां की हैं।
यस, हाइजेनबर्ग, यस, हाँ ठीक है, चलिए चलिए ठीक है, बहुत बहुत जी।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता।
संजय झा जी, कितने अब संजय झा जी, आपके बच्चों के भविष्य के बारे में सुधांशु जी इतनी अच्छी अच्छी बातें कह रहे हैं और आप लोग हैं कि उनसे सहमत नहीं हैं।
<laughs> देखिए, हाँ जी रवीश जी, मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि यदि यदि इसमें संविधान का उल्लंघन हुआ है या कोई जबरदस्ती एक विदेशी भाषा को यहाँ पर जबरदस्ती लाया गया है, तो तीन साल तक ये भारतीय जनता पार्टी कर क्या रही थी?
संस्कृत में जवाब दीजिएगा। हाँ। हम्म। हम्म।
क्योंकि सारे केंद्रीय विद्यालय तो पूरे देश में, पूरे पूरे हर जगह उनका वितरण है, तो अचानक उनके उनके राज्य में तो उनके सरकार है, वहां भी केंद्रीय विद्यालय है, तीन साल तक ये चुप रहे।
हम्म। हम्म।
अचानक अकस्मात इनको बहुत ही, इनके दिल को बहुत दर्द पहुंचा है कि यहाँ हमारी हमारी एक संस्कृति के साथ मजाक किया जा रहा है।
हम्म।
ये मैं समझता हूं कि बेबुनियादी नहीं, ये बेतुका आरोप है।
हम्म। हम्म।
एक तरफ प्रधानमंत्री बोलते हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को लाइए, और यहां इनको जर्मन लैंग्वेज और सत्तर हजार छात्र जो चाहते हैं कि वो करें, जो केंद्रीय विद्यालय ने खुद कहा है कि इससे उनको प्रगति, उनको लगता है कि भविष्य में होगा उनके स्कूल्स के लिए, तो इसमें उनको बड़ी आपत्ति है।
ठीक है। हम्म। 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 हम्म।
ये बड़ा अजीबो गरीब एक मैं समझता हूं हालात है।
ठीक है। कई लोग पूछ रहे हैं कि आप लोग जब विपक्ष में होते हैं तब तो संस्कृत की मांग नहीं करते, उसकी आवाज नहीं उठाते।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
नहीं, ये कहना गलत है। हम लोगों ने सतत, जब ये संदर्भ आया था, जब भी भाषा का संदर्भ आता है, हमारा आग्रह इस प्रकार का रहता है और वो उसको हम मैं एक वाक्य सिर्फ कहना चाहूंगा। अभी संजय झा जी ने जो एक बात कही कि हम डार्क एजेस में जा रहे हैं और जिस ढंग का परिवर्तन इन्होंने जो आरोप लगाया कि हम लोग या संघ के इशारे पे हो रहा है, इस पे मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि यह बात पूर्णतः निराधार है। डार्क एजेस तो वो थी। आज गुरु तेग बहादुर का बलिदानी दिवस है। एनसीईआरटी की बुक्स में क्या लिखा था कि Guru Tegh Bahadur has created law and order problem. ये आपने पढ़ाया था, आपने इतिहास में यह पढ़ाया कि Shivaji has looted Surat, Maharana Pratap was a fanatic patriot.
हम्म। hmm. आप इतिहास में क्या पढ़ा रहे हैं कि गणेश जी का प्लास्टिक सर्जरी हुआ था?
तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि डार्क एजेस वो थी जो भारत के इतिहास का एक विद्रूप चित्रण था,
आप क्या पढ़ा रहे हैं?
नहीं तो आ, ये
भारत की
आप
तो बता रहे हैं
सांस्कृतिक
बताइए ना, आप क्या
कि
परंपरा के।
पढ़ा रहे हैं गणेश जी का प्लास्टिक
प्रधानमंत्री बोल रहे हैं कि महाभारत के वक्त
घोर आपत्ति।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
कि इस विषय को, जर्मन भाषा को अगर हटाना ही था तो सत्र पूरा हो जाता, सत्तर हजार बच्चों को आप ही को अचानक अभी हटा दे दो आधा टर्म के बाद और बोले कि आप अंग्रेजी पढ़िए, पढ़ लीजिएगा।
सही कहा।
सर <clears throat> सबसे बड़ी बात तो यह है कि केंद्रीय विद्यालय संगठन में जो जर्मन या अन्य विदेशी भाषाएँ पढ़ाई जाती थी वो असंवैधानिक थी।
सिंपल बात बताइए। वो ठीक है कि सत्तर हजार की संख्या बहुत कम है वो। हाँ। हाँ। हाँ।
हमारे भाई ने अभी, भाई साहब ने बताया है, सु, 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 सुने, भारत में जो शिक्षा चल रही है वो एक शिक्षा नीति के तहत चल रही है।
उन्होंने कहा कि संविधान में कोई प्रावधान नहीं है त्रिभाषा का, तो असंवैधानिक कैसे हो गई? हम्म। हम्म।
नहीं तो कोई शिक्षा, कोई कुछ पढ़ा देगा, कोई कुछ पढ़ा देगा, इससे शिक्षा नीति नहीं।
हम्म।
हमारी जो शिक्षा नीति बनी है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो बनी हुई है, उसमें जो त्रिभाषा फार्मूला था, उस फार्मूले के तहत हिंदी, अंग्रेजी और तृतीय भाषा के रूप में 22 एम आई एल है, मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज।
हम्म। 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 तो फिर संस्कृत ही क्यों? फिर संस्कृत ही क्यों पांच सौ?
इनमें से सु-, सुने, इनमें से कोई एक भाषा ले।
हाँ।
अब संस्कृत के लिए सबसे पहले तो मैं एक आपत्ति दर्ज करूँगा।
हम्म। हम्म।
ये जो राजनेता इसे राजनीतिक रंग दे रहे हैं, मैं सख्त खिलाफ हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
सबसे पहले आवाज
वो रंग ना दे तो संस्कृत को कोई पूछेगा भी नहीं, ये भी सच्चाई है।
नहीं, सु, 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 सुनिए, सबसे पहले, सबसे पहले 1900 शिक्षक संघ ने आरटीआई डाला।
ये भी सच्चाई है कि वो जितना रंग ना दे। हम्म। हम्म।
आरटीआई डालने के बाद में वहाँ से जानकारी हासिल की केंद्रीय विद्यालय संगठनों से।
हम्म।
जब वहाँ से हा-, जानकारी हासिल हुई तो हमने कहा किस आधार पर आप विदेशी भाषाओं का पठन पाठन कर रहे हैं। फिर नोटिस डाला।
तो जो कर रहे थे तो उनको करने देते ना आप।
आज, आज जब हमने केस डाला हुआ था और 15 अक्टूबर को जब केस का डिसीजन आया है, गवर्नमेंट, वर्तमान गवर्नमेंट से पूछा गया जो आपकी शिक्षा नीति में क्या कहती है आपकी शिक्षा नीति तृतीय भाषा के रूप में, तो वर्तमान सरकार ने जो शिक्षा नीति थी उसे रख दी।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। सर झा जी मुझे इस बात का जवाब दीजिए कि हाँ।
सु-, सुन लें सर, मैं दो बातें कहना चाहता हूं। अब चूँकि आपने एक बात कही तो जो हमारा नियम था शिक्षा नीति के अनुसार शिक्षा होनी चाहिए, इससे आप सभी सहमत होंगे और सभी को सहमत होना चाहिए।
हम्म। ना, हम नहीं सहमत हैं, हम किसी से सहमत नहीं हैं।
नहीं, यदि नहीं सहमत हैं तो भारत के संविधान और भारत की नीतियों पे आप सहमत नहीं हो
जी, क्या कह रहे थे आप?
नहीं, मैं
पाएँगे।
ठीक है, हाँ।
सिर्फ यह कह रहा हूँ कि।
क्या दूसरी शिक्षा नीति बनी?
हम्म।
इस शिक्षा नीति को यदि आप नहीं मानते तो क्या आपने मनमानी की?
वो वो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी संविधान का पार्ट नहीं है, ठीक है।
दिल्ली प्रदेश में अन्यान्य जगहों से, राज्यों से लोग आए हुए हैं और उनके बच्चे केंद्रीय विद्यालय में पढ़ रहे हैं।
हाँ। हाँ।
क्या एक क्लास के अंदर में 50 बच्चे हैं और उन 50 बच्चों में से यदि 30 स्थानों से आए हुए हैं, कोई तमिल का है तो उसकी
कोई पढ़ना नहीं चाहता है संस्कृत, आप ये समझिए, कोई नहीं पढ़ना चाहता है तो आप कैसे पढ़वाएँगे उसको?
नहीं, क्यों नहीं पढ़ना चाहता है सर? सभी पढ़ रहे थे, उन्हें जबरदस्ती विदेशी भाषाएँ पढ़ाने के लिए उकसाया गया।
मुझे एक बात, वो चलिए ठीक है, बोले बीच सत्र में किसी का, एक सेकंड, बीच सत्र में किसी का कॉपी किताब छीन के, फिजिक्स छीन के केमिस्ट्री थमा दीजिएगा किसी को बुझाएगा?
आइए जब तक आप आप
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
आप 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 गाड़ी आप
क्या बुझाएगा मुझे बताइए ना, आप पढ़ाने के मास्टर हैं, आप मुझे बताइए। नहीं, आप वो अगले सत्र से आप उसको संस्कृत पढ़ाइए, उर्दू पढ़ा दीजिए, हमको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बीच में उसका जर्मन का किताब छीन के आप, आप कैसे उसको पढ़ाएँगे?
आप जान कानून की कानून आप कानून की जानकारी के बिना ड्राइव कर रहे हैं।
मैं कानून की बात नहीं मानूँगा, मुझे आप, आप एक टीचर हैं, वो तीन महीने में आप उस तीन महीने की पढ़ाई में आप सिंबॉलिक लड़ाई तो जीत गए, वो ठीक है, उसमें तो कोई झगड़ा नहीं है आपसे।
जो ही नहीं, जो ही आपको पता लगता है जो मैं गलत ड्राइव कर रहा हूं तो वहीं से आप सही बन जाते हैं।
मैं कह रहा हूं उस तीन महीने में आप संस्कृत के साथ क्या इंसाफ करने वाले हैं?
जी हाँ जी
नेताओं को तो आपने कह दिया, एक मास्टर के रूप में आप क्या इंसाफ करने वाले हैं छात्रों से?
हाँ, मैं मैं आपको बता देता हूं, जो
अभी पता चलेगा।
धातु रूप पढ़ा के पास कर देंगे उनको,
नहीं धातु रूप पढ़ा करके नहीं, यदि 10 पाठ हैं या 12 पाठ हैं तो 3 पाठ एक सेमेस्टर के लिए आता है। और मैं वादे के साथ कहना चाहता हूं, जो 3 पाठ को डेढ़ महीने के अंदर जो अग्रिम परीक्षा होगी उसमें बच्चों को आसानी से सिखा सकते हैं।
फिर वही रास्ता, वो रटवाने वाला रास्ता जो अपूर्वानंद कह रहे थे अभी आप,
एक, एक बात आपने सुधांशु सर, ए, नहीं नहीं, एक बात आपने ये सुधांशु जी से पूछी, पूछी थी, जो कि क्या आप जो लिंक भाषा बनाना चाहते हैं तो संस्कृत को बना सकते हैं।
है ना? हाँ, बना दीजिएगा अभी। हाँ
मैं आपको बताऊं, अंग्रेजी का प्रचार प्रसार इतना कैसे हुआ?
हाँ हाँ,
एक आप नई गाड़ी खरीदते हैं, वहां डीएल अपना नंबर भी यदि देते हैं तो वहां डीएल क्यों, क्यों नहीं हिंदी में ही हो?
तो उसको संस्कृत में होना चाहिए, है ना? उसको संस्कृत में होना चाहिए।
मैं कहता हूं नहीं नहीं, आप हिंदी में ही करें।
नहीं, हम तो कह रहे हैं कि आपको वोट मिला, आप सब करवा दो। मैं तो चाहता हूं कि जो आप जैसा चाहते हो वैसा ही हो।
डी ना डी एल यदि आप लिखते, डी एल यदि आप सर लिखते हैं तो उसके बदले दिल्ली यदि आप लिखेंगे तो उससे भाषा और का प्रचार प्रसार होगा।
संस्कृत में नंबर प्लेट लिखा हो, ये अच्छा रहेगा, ये आप करो।
एक और बात मैं कहना चाहूंगा, रवि जी, रवि जी पहले सुनने की कोशिश करिए।
आप लाइसेंस, ये देखिए क्या है ना सर, झा जी, झा जी देखिए, ये सब, ये ठीक है, ये सब गांव में बैठ के हम लोग भी सोचते थे कि यहां पर ये लिख देंगे तो भाषा का विकास हो जाएगा, वैसे नहीं होता है,
यूपी बिहार, मैं एक, एक निवेदन करना चाहता हूं, जरा शांति से सुने।
वैसे नहीं होता है। हाँ
यूपी बिहार या अन्य जगह से कुछ भी नहीं पढ़ी लिखी औरतें यदि दिल्ली आ जाती हैं और वो बार-बार अंग्रेजी के शब्दों को सुनती हैं तो वो अपने घर में भी अंग्रेजी का व्यवहार करना शुरू कर देती हैं।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ, सहमत है, एकदम सहमत है।
इससे आप सहमत हैं या नहीं हैं? एकदम सहमत हैं।
हाँ, तो कहाँ है हिंदी?
हमारे, हमारे संस्कृत के प्रचार प्रसार में कमी रही है और वो प्रचार प्रसार की कमी कहां रही?
हाँ हाँ,
ये केवल अध्यापकों की कमी यदि कोई बताते हैं तो उसे हम मानने के लिए तैयार नहीं हैं,
संक्षेप में सर, मुझे ब्रेक लेना, बाकी अपने नेता मेहमानों के
आज नहीं, मैं
क्योंकि उसकी व्यवस्था में कमी आई है।
साथ जाऊंगा। हाँ ठीक है, ठीक है।
मैं मैं बता रहा हूं झा जी, कमी कहाँ रही। मेरा जब यज्ञोपवीत संस्कार हो रहा था तो कान में मेरे जो गुरु थे उन्होंने गायत्री मंत्र फूंका और उसके साथ मुझे चेतावनी दी कि इसे स्त्रियों और शूद्रों के सामने इसका पाठ नहीं करना है।
हम्म हम्म,
तो संस्कृत को किसने रोका, इसके बारे में हमें सोचना पड़ेगा।
एक बात बताएं, मैं 11वीं में पढ़ाता हूं सर, नहीं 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 नहीं, मैं सर रवि जी, मैं 11वीं में
तो हम ब्रेक ले लेते हैं। मुझे सुधांशु जी से पूछना है कि ये भाषा को लेकर जब भी इनकी सरकार आती है इस तरह के संदेह क्यों फैल जाते हैं?
Good question.
उठो, जागो, अब बरों को प्राप्त करके और जागो, जागृत अवस्था में आओ।
हाँ, ये तो सब भाषा में कहा गया है ये बात।
ये नहीं नहीं, एक बात बताएं,
छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, मेरे दर्शकों को प्लीज मत जगाइए, टेलीविजन के दर्शकों के साथ मत जगाइएगा।
एक बात बताएं, क्या ये केवल शूद्रों के लिए या अपर कास्ट के लिए है?
सुधांशु जी ब्रेक के बाद आएंगे। अब देख लिया आपने इनका, मैं थोड़ा राजनीतिक सवाल आपसे करना चाहता हूं कि जब भी आपकी सरकार आती है हिंदी और संस्कृत को लेकर बड़ा बवाल मच जाता है। संस्कृत में एक ट्वीट कर दीजिए, तब तक मैं छोटे से ब्रेक के बाद आता हूं।
हाँ जी दोस्तों, कैसी लगी आज की वीडियो? अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना, क्योंकि बहुत मुश्किल से मिलती है ऐसी वीडियोस। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक कमर राजपूत को दीजिए इजाजत। नमस्कार।